हे गाइस, कैसे हो आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast classes YouTube channel पे। आ, दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, यूपी बोर्ड मार्च में होंगी यूपी बोर्ड परीक्षाएं। जी हमें दोस्तों ये आ, न्यूज़ मैंने पहले ही आपको बता चुका है और ये फाइनली आप लोग के आ, पेपर में भी ये न्यूज़ आ चुकी है, लेकिन इस पर हम थोड़ा बाद में बात करेंगे। सबसे पहले यूपी बोर्ड में हुए बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए जो तीन बदलाव हैं, जी हमें दोस्तों बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए तीन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बदलाव किए गए हैं, उन पर हम लोग थोड़ी बात कर लेते हैं। उसके बाद इस ये जो पेपर का ये कटिंग है इस पर हम लोग बात करेंगे। देखो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग का जो बोर्ड परीक्षा 2023 है उसके लिए चाहे क्लास टेंथ हो चाहे क्लास ट्वेल्थ हो, ठीक है, दोनों के सिलेबस में 30 परसेंट की कमी कर दी गई थी। शायद ये आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो आप जान जाइए अब कि तीस परसेंट सिलेबस आप लोग का बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए भी घटाया गया था यूपी बोर्ड के द्वारा, और ये कई महीनों पहले की ही न्यूज है। तो पहला ये बहुत बड़ा बदलाव था आप लोग के बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए। सेकंड क्या है, सेकंड जो बड़ा बदलाव है वो क्लास टेंथ के केवल स्टूडेंट के लिए है, मैं आपको बताना चाहूँगा, ठीक है, ये ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए नहीं है। क्लास टेंथ का बोर्ड परीक्षा 2023 का पूरा का पूरा पेपर पैटर्न बदल चुका है। जी हाँ मेरे दोस्तों, पेपर पैटर्न पूरा का पूरा क्लास टेंथ यूपी बोर्ड के क्लास टेंथ के स्टूडेंट का चेंज हो चुका है। मैं बता दूं, अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट तो आपका ट्वेल्थ का जो पेपर पीछे जैसे होता था, जैसे 2022 का पेपर हुआ था वैसे भी 2023 का भी पेपर होगा, लेकिन टेंथ क्लास का ऐसा नहीं है। टेंथ क्लास में क्या होगा कि हर एक सब्जेक्ट में अब आप लोग का दो खंडों में पेपर डिवाइडेड होगा। फर्स्ट आप लोग का बीस मार्क का ऑब्जेक्टिव और सेकेंड आप लोग का पचास मार्क का वर्णनात्मक प्रश्न, यानी बड़े बड़े प्रश्न जिसका आपको आंसर कॉपी पे लिखना होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान देने वा-, दे, देने वाली बात है कि मतलब जो आपका ये 20 मार्क का ऑब्जेक्टिव होगा और 50 मार्क का ये सब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न होगा, इसका पेपर तो एक ही मिलेगा आपको, उसी पेपर में आप लोग के 20 मार्क के ऑब्जेक्टिव रहेंगे और 50 मार्क के आप लोग के वर्णनात्मक प्रश्न, प्रश्न उत्तर वाले जिनका आपको आंसर लिखना होगा। लेकिन तीसरा ये बड़ा बदलाव है कि ये जो 20 मार्क के आप लोग के ऑब्जेक्टिव होंगे, ठीक है, इनका आंसर आपको ओ एम आर शीट पे देना होगा। जी हाँ मेरे दोस्तों, किस पे? ओ एम आर शीट। ये ओ एम आर शीट क्या होती है, आपने देखा होगा, आ, जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की ओ एम आर शीट, आ, वही मतलब, मतलब बोर्ड की तो ओ एम आर शीट अलग रहेगी, इससे रिलेटेड मैंने वीडियो बना रखा है कि ओ यूपी बोर्ड की O M R sheet class ten की कैसी होगी, उससे कैसे भरे पूरा का पूरा, तो उसका वीडियो, उस वीडियो का मैं लिंक इस वीडियो के मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाकर देख लीजिएगा। तो ये तीन बड़े बदलाव थे। तीन बड़े बदलाव क्या क्या थे एक बार मैं और दोहरा देता हूँ। आप लोग का तीस परसेंट सिलेबस रिड्यूस हुआ है बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए, ये तो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए है, लेकिन अगली न्यूज केवल क्लास टेंथ के लिए है कि आप लोग का पेपर पैटर्न केवल चेंज हुआ है और हर एक सब्जेक्ट में बीस बीस मार्क का ऑब्जेक्टिव और पचास मार्क का आप लोग का सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आएगा। और जो ये बीस मार्क के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, ये तीसरा सबसे बड़ा, बड़ा बदलाव है कि इनका पेपर आप लोग का किस पे, इसका पेपर आप लोग को ओ एम आर शीट पे होगा। जी हाँ मैं दोस्तों, ओ एम आर शीट पे इस बीस मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का पेपर होगा, ओ एम आर शीट पे इसका आपको आंसर देना होगा। और जो ये 50 मार्क के आप लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे, इनका मैं बता दूं कि आपको आंसर आपकी मतलब जैसे सामान्य पहले उत्तर पुस्तिका मिलती थी, ठीक है, वैसे ही आपको उत्तर पुस्तिका मिलेगी और उसी पे आपको आंसर लिखना रहेगा उसका। जैसे सामान्य उत्तर पुस्तिका होती है ना आपकी, जिस पे आप आंसर लिखते हो प्रश्नों का, तो वैसे तो इस प्रकार आप लोग को क्या होगा कि दो मतलब लिखने को मिलेगा, एक तरह से बोल सकते हैं दो उत्तर पुस्तिकाएं मिलेगी। फर्स्ट एक क्या, एक तो आप लोग को ओएमआर शीट मिलेगा, ठीक है, और सेकंड एक नॉर्मल कॉपी मिलेगी जिस पे आपको आंसर लिखना होगा। तो ओएमआर शीट पे 20 मार्क के ऑब्जेक्टिव का आप आंसर दोगे और कॉपी पे जो सब्जेक्टिव प्रश्न है उसका आंसर दोगे। तो ये तीन बहुत बड़े बड़े बदलाव किए गए हैं यूपी बोर्ड के द्वारा बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए। अब देखिए बाकी बोर्ड परीक्षा कब होगी यूपी बोर्ड की, तो यहाँ देख सकते हो ये आपकी आर्टिकल ये छपा है, किसी ये किसी कटिंग मतलब पेपर का कटिंग है, मुझे पता नहीं है किस पेपर का कटिंग है, ठीक है, क्योंकि ये किसी लड़के ने मुझे भेजा था। तो यूपी बोर्ड मार्च में होंगी यूपी बोर्ड परीक्षाएं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ नीचे काफ़ी सारा न्यूज लिखा हुआ है, काफ़ी सारा यहाँ नीचे आर्टिकल लिखा हुआ है, लेकिन चलिए इसको मैं आपको मतलब ज़्यादा इस पर पढ़ता नहीं हूँ क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ आप लोग का। ये बोर्ड भी कंफर्म कर चुका है, अपने एकेडमिक कैलेंडर में ये बता चुका है कि जो यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ हैं वो कब होंगी, वो मार्च से होंगी। लेकिन मार्च में अभी मतलब एग्जैक्टली डेट डिसाइडेड नहीं है कि कितने मार्च से होगा। बहुत सारे आप लोग को वेबसाइट वाले बता देंगे कि 24 मार्च, 12 मार्च, 13 मार्च, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। यूपी बोर्ड ने अभी ऐसा कोई अपडेट नहीं दिया है कि आप लोग का इस तारीख से मार्च में पेपर होगा। हाँ, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, मुझे जहाँ तक आशा है आप देखना, ठीक है, 7 से आप लोग का 15 तारीख के बीच, 7 मार्च से 15 मार्च के बीच ही हो सकता है आप लोग का पेपर स्टार्ट होगा, ठीक है। इसी बीच आप लोग का 7 मार्च या 15 मार्च तक, इसी के बीच आप लोग का क्लास टेन ट्वेल्व का यूपी बोर्ड का पेपर स्टार्ट होगा, बोर्ड परीक्षा 2023 का, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा मार्च में आप लोग का पेपर होगा। तो आप लोग के पास कितना समय है, अब बहुत समय नहीं है, अब 5 महीने एक तरह से बोल सकते हैं सीधा सीधा समय है, ठीक है। 5 महीने में आप जितना आप तैयारी कर लो आप। तो ये थी बड़ी न्यूज आप सबके लिए, आशा करता हूँ काफ़ी अच्छी लगी होगी। आ, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और इसी प्रकार की ऑथेंटिक न्यूज पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलो मैं इसी प्रकार की आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए थैंक यू.